हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Sunita ki Cooking recipe में। आज हम बनाएंगे मसाला आलू sandwich. उसके लिए मैंने प्याज काट दिया है, हरा धनिया काट दिया और हरी मिर्ची काट दी है। आलू मैंने बॉईल करके रखे और मैश कर लिए हैं। अब हम इनके लिए तड़का तैयार करेंगे। इसमें मैंने साबुत धनिया और राई डाल दिया है। इसको चटकने देंगे। उसके बाद इसमें जो हमने प्याज काट रखा है वो डाल देंगे। प्याज को भूनेंगे थोड़ी देर तक। और अब मैंने लहसुन का पेस्ट डाल दिया है इसमें। इसको मिलाएंगे। लहसुन को थोड़ी देर तक भूनेंगे। अब हरी मिर्ची भी डाल देंगे। अब इसमें जो हमने आलू को मैश करके रखा है वो डाल देंगे। उसके बाद इसको भूनने के बाद थोड़ी देर फिर इसमें नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार, हल्दी डाल देंगे, मिर्ची डाल देंगे और इसको अच्छे से मिला देंगे। अब मैंने इसे अच्छे से मिला लिया है। इसमें नींबू निचोड़ देंगे, इससे इसमें बहुत ही अच्छा स्वाद आ जाएगा। अब मैंने इसे अच्छे से मिला लिया है। अब इसमें हरा धनिया डाल देंगे। अब हम sandwich के लिए ब्रेड तैयार करेंगे। दो ब्रेड ले लिए हैं मैंने। चटनी बना दी थी मैंने हरे धनिया की। सबसे पहले एक पे चटनी लगाएंगे, दूसरे पे सॉस लगाएंगे। उसके बाद जो हमने आलू की स्टफिंग तैयार की है वो भरेंगे। अच्छे से कोने-कोने तक भरेंगे। उसके ऊपर ये वाला ब्रेड रख के और गैस के ऊपर मैंने तवा रख लिया है, वो गर्म हो चुका है। अब उसमें घी डालेंगे। ये sandwich हम तवे में बनाएंगे। उसके बाद इसमें ब्रेड रख देंगे। एक साइड अच्छे से पकने देंगे, थोड़ा गोल्डन ब्राउन होने देंगे। अब दूसरी तरफ पलट देंगे। इस साइड भी हम इसे घी लगा लेंगे। अब हमारा बहुत ही क्रिस्पी और स्वादिष्ट sandwich बनके तैयार है। ऐसे ही हम सारे बना के तैयार कर लेते हैं। अब इसे निकाल देंगे और इसको बीच से कट करके इसको बीच से काट के देखो कितना स्वादिष्ट सैंडविच बनके तैयार है। आप ज़रूर बनाइए और मुझे बताइए कि आपको मेरी रेसिपी कैसे लगी। अब हमारे सारे सैंडविच बनके तैयार है। आप ज़रूर बनाइए। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर करना। धन्यवाद।